हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में चार स्टॉक्स के बारे में, चार कंपनीज के बारे में। आप सबको बताइए, Adani पावर, IEX, Cyient और जियो फाइनेंशियल सर्विसेज, इन चारों कंपनीज के बारे में बात करेंगे। तीन के तो क्यू थ्री नंबर्स निकल कर आए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अडानी पावर से। वैसे तो अगर आज देखा जाए तो स्टॉक 544 पर बंद हुआ और पिछले एक महीने में अडानी पावर का स्टॉक ऑलमोस्ट छः परसेंट और लास्ट छः महीने में ओवरऑल 112% से ज़्यादा स्टॉक चलता हुआ नजर आ चुका है। तो अपना आप में एक दमदार तेज़ी में अभी भी आपको अडानी पावर देखने को मिलेगा। 2 लाख करोड़ के पार इसकी मार्केट कैप पहुंच चुकी है। और आज दोस्तों कंपनी के नतीजे निकल कर आए और नतीजे कैसे हैं आप देख सकते हैं। दोस्तों कंपनी की सेल जो करीबन 7,764 करोड़ की थी वो बढ़कर करीबन 12,991 करोड़ पर पहुंच जाती है, यानी 67% दोस्तों कंपनी की सेल्स जो है वो बढ़ती हुई नजर आई है सालाना तौर पर। इससे प्रीवियस क्वार्टर में दोस्तों कंपनी की सेल लगभग सेम ही थी, तो वहाँ पर आपको कुछ खास चेंज देखने को नहीं मिलेगा, साफ साफ आप देख सकते हैं। कंपनी के दोस्तों जो इबिट है वो करीबन 1470 करोड़ का था पिछले साल, जो बढ़कर करीबन 4645 करोड़ का हो चुका है, यानी ऑलमोस्ट 216% दोस्तों कंपनी का इबिट बढ़ा है। लेकिन यहीं अगर मैं बात करता हूँ क्यू वन के तौर पे तो 5171 करोड़ का दोस्तों कंपनी का इबिट था, जो घटकर 4645 करोड़ रह गया है, यानी क्यू वन के तौर पर कंपनी का इबिट आपको घटता हुआ देखने को मिला है। मुनाफे की बात करते हैं दोस्तों, कंपनी का मुनाफा था करीबन पिछले आ, साल मात्र 8.77 करोड़ का, इस बार कितना है 2738 करोड़ का, करीबन 31,120% से ज़्यादा दोस्तों कंपनी का मुनाफा बढ़ जाता है। लेकिन इससे प्रीवियस क्वार्टर में कंपनी का मुनाफा था 6594 करोड़, जो घटकर कितना रह गया 2738 करोड़, यानी इसका मतलब यह है कि कंपनी के मार्जिन्स में आपको बहुत बढ़िया डाउनफॉल देखने को मिला। बात करेंगे भी मार्जिन्स के, जो कंपनी का ईपीएस है वो दोस्तों करीबन 0.02 का था, जो बढ़कर 7.10 हो चुका है। लेकिन वहीं दोस्तों जो कंपनी का ईपीएस 17.10 का था वो घटकर 7.10 रह गया है। यानी अगर आप नंबर्स देखेंगे तो कंपनी की परफॉर्मेंस वाई वाई एक्स्ट्राऑर्डिनरी दिखती है, जस्ट बिकॉज देखिए वो एक्सेप्शनल ईयर था। लेकिन क्यू वन के तौर पे कंपनी की परफॉर्मेंस पुअर नजर आती है बिकॉज कंपनी की ग्रोथ नहीं हो पाई। यहाँ पे दोस्तों जो देखने वाली बात है वो यही है कि कंपनी के मार्जिन 40% से घटकर करीबन 36% पर हमको आते हुए नजर आए हैं। एंड वही जो प्रीवियस ईयर कंपनी का मार्जिन करीबन 19% है वो बढ़कर फिर से आपको 36% पर आते हुए नजर आए। तो अडानी पावर की जो परफॉर्मेंस है वो हम कह सकते हैं मिक्स्ड है, राइट। क्यू वन क्यू खराब और वाई वाई बहुत अच्छी। कंपनी के सीईओ ने दोस्तों नंबर्स पे कहा कि अडानी पावर ने काफ़ी दमदार लीडरशिप दिखाई है across domains by achieving ever higher standards of excellence as evidenced by the financial results, ये ऐसा कंपनी ने कहा है। कंपनी ने भी कहा कि कंपनी स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड है, पावर प्लांट्स इनके पास है और ऑप्टिमल कैपेसिटी एलोकेशन है बिटवीन पीपीए जो पावर परचेज एग्रीमेंट होता है, as and merchant capacity is coupled with its strength in fuel management and logistics and excellence in power plant, ऐसा दोस्तों कंपनी ने साफ साफ कहा है। ओवरऑल ये है कि हाँ देखिए नंबर्स को जैसे मैंने कहा मिक्स हम कह सकते हैं। नंबर्स अगर आप क्यू वन के तौर पे देखेंगे तो या कंपनी को बिल्कुल प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, ये बात साफ है।
याद रखिएगा दोस्तों, कंपनी के नंबर्स में एक one time net de recognition हुआ है ऑफ प्रायर पीरियड, करीबन 50 करोड़ का वो आपको कमी देखने को मिलेगा, ऐसा कंपनी ने साफ साफ बताया है। तो ये भी दोस्तों यहाँ पर जुड़ा है। और याद रखिएगा थर्ड क्वार्टर में जो एक रिकॉग्नाइजेशन था, मतलब पिछले साल पिछली बार इसको एक रिकॉग्नाइज किया गया था वन टाइम प्रायर पीरियड जो करीबन 517 करोड़ का था। तो ये भी एक चेंज था जो कंपनी ने साफ साफ अपने नंबर्स में बताया। बट रिएक्शन मेरे हिसाब से मंडे को कुछ खास अच्छा नहीं आ पाएगा, स्टॉक में थोड़ी बहुत गिरावट बनने की एक्सपेक्टेशंस हम करके चल सकते हैं, बिकॉज नंबर्स देखा जाए तो कुछ इतने खास भी नहीं है कि यहाँ पर और तेज़ी की एक्सपेक्टेशंस करें। वैसे स्टॉक अपने आप में देखिए काफ़ी दमदार चला, आपको पता है हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बावजूद भी अडानी पावर का स्टॉक रुका नहीं, थमा नहीं और चलता गया। और अपने आप में हम कह सकते हैं कि अडानी पावर ने बढ़िया किया है, तो थोड़ी बहुत अब करेक्शन की उम्मीद हम करके चल सकते हैं। वैसे देखा जाए तो स्टॉक अभी भी टेन टाइम्स पे आपको अवेलेबल है, बट यहाँ से थोड़ी बहुत गिरावट बन सकती है। अगले फ्रेंड्स नंबर्स आते हैं इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के, यानी IEX के। सेल्स कंपनी की करीबन 100 करोड़ से बढ़कर 115 करोड़ पर आई है। 15% दोस्तों कंपनी की सेल बढ़ी है। इससे प्रीवियस क्वार्टर में दोस्तों कंपनी की जो सेल थी वो करीबन 109 करोड़ थी, तो यहाँ पर भी हमको जंप देखने को मिलेगा। कंपनी की क्यू ऑन क्यू तौर पर जो सेल है वो बढ़ती हुई नजर आएगी। मुनाफा दोस्तों कंपनी का 71.2 करोड़ का था, जो बढ़कर करीबन 89.3 करोड़ का हो चुका है, यानी कंपनी के मुनाफे में जंप है करीबन 26% पे। एंड वही दोस्तों जो कंपनी का मुनाफा प्रीवियस क्वार्टर में 82.9 करोड़ का था वो 89.3 करोड़ पर आ चुका है। तो क्यू वन क्यू तौर पर भी कंपनी के आपको नंबर्स में पॉजिटिविटी ही देखने को मिलेगी। जो अर्निंग पर शेयर है वो करीबन 0.79 का था दोस्तों कंपनी का पिछले आ, साल, वो बढ़कर अब एक रुपये हो चुका है पूरा। एंड जो वही प्रीवियस क्वार्टर में करीबन 0.93 का था, ये भी करीबन एक रुपये हो चुका है। देखिए IEX के नंबर्स हमेशा से ही बढ़िया निकल कर आते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट प्रॉब्लम क्या है कि दोस्तों सरकार यहाँ पर चेंजेस कर सकती है, बिकॉज याद रखिएगा 90% अभी IEX के पास आप ओवरऑल कह सकते हैं एक मोनोपोली टाइप है ये एक्सचेंजेस में, जो एनर्जी एक्सचेंज है। लेकिन आपको बताइए सरकार यहाँ पर अनाउंसमेंट कर सकती है एक पूरे एक अलग से एक्सचेंज का, जिसके कारण हम कह सकते हैं कि यहाँ पे IEX की जो मोनोपोली है वो बिल्कुल हाथ से जाने की बात यहाँ पर चल रही है। इसलिए दोस्तों IEX का स्टॉक ख़राब हो जाता है, राइट। अदरवाइज अगर आप नंबर्स देखेंगे तो इससे बढ़िया नंबर्स क्या देख सकते हैं। ज़रूर देखिए सेल 15% ही बढ़ी है, ये अपने आप में क्वेश्चन हो सकता है कि कंपनी की सेल तो 15% से ही बढ़ रही है, बट नो डाउट देखिए अगर यहाँ पर प्रॉपर क्लैरिटी रहती है तो मेरे हिसाब से IEX में और आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है। प्लस ये बात भी ध्यान रखिए, कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स के लिए एक रुपये पर इक्विटी शेयर का डिविडेंड का भी अनाउंस किया है, यानी 100% कंपनी ने डिविडेंड भी यहाँ पर आपको आपको देती हुई नजर आने वाली है। सो दोस्तों IEX के नंबर्स तो बढ़िया है, इसमें तो कोई दोहराई नहीं है कि नंबर्स तो कंपनी ने अच्छे पेश करें, बट जैसा मैंने कहा स्टॉक बेसिकली गिरता क्यों है, इसके खुद के अपने रीजन है जिसके कारण शेयर में आपको गिरावट देखने को मिलती है। अभी भी अगर आप एक महीने में देखेंगे तो बारह तेरह परसेंट ऑलरेडी करेक्ट हो चुका है और पिछले एक साल में भी IEX इतना कुछ खास नहीं किया। वैसे तो अगर रिटर्न्स के मामले में देखें तो वन सिक्सटी वन परसेंट के रिटर्न हमको दिख जाते हैं, बट ये बात अपने आप में देखिए समझने वाली है कि अगर वो कंपनी के ऊपर वो तलवार लटकी रहेगी तो कुछ खास नहीं हो पाएगा। बट हाँ, क्योंकि देखिए नंबर्स जैसा मैंने कहा अच्छे ही आए हैं, कोई खास दिक्कत वाली बात नज़र नहीं आती है, तो हो सकता है कि देखिए मंडे को स्टॉक में थोड़ी बहुत तेज़ी देखने को मिले। पर यही बात है कि देखिए इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में हम कैसे सोचेंगे जब हमारे पास क्लैरिटी नहीं होगी, राइट। तो ये अपने आप में एक बड़ा प्रॉब्लम बना हुआ है।
अब बात करते हैं तीसरे नंबर्स जो है Cyient के। अब Cyient के भी नंबर्स हम कह सकते हैं ठीक है, मतलब बहुत खास भी नहीं है, क्योंकि लगातार दोस्तों इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया थी। अभी बात करेंगे इसके बारे में। कंपनी की सेल करीबन 1618 करोड़ से बढ़कर 1821 करोड़ पर आ जाती है, करीबन 13% कंपनी की सेल बढ़ी है। प्रीवियस क्वार्टर में दोस्तों कंपनी का जो रेवेन्यू था वो करीबन 1778 करोड़ का था, जो घट बढ़कर ही करीबन 1821 करोड़ पर आया। यहाँ तक सही है। अब आती है बात दोस्तों कंपनी के मुनाफे की। कंपनी का मुनाफा करीबन 156 करोड़ का था पिछले साल, वो घट के कितना रह गया 153 करोड़। तो ये अपने आप में दोस्तों तो सालाना तौर पे कंपनी का मुनाफा कम हुआ है। अब ये बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पे 12% दिखा रहा है वो गलत है, करीबन 2% कंपनी का मुनाफा डाउन हो गया है। लेकिन यही दोस्तों जो प्रीवियस क्वार्टर था कंपनी का, उस समय कंपनी ने मुनाफा पेश किया था 184 करोड़ का, seven one seven seven eight crore के रेवेन्यू पे। अब दोस्तों कंपनी का 1821 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट हुआ, लेकिन मुनाफा कितना आया, मात्र एक सौ तिरपन करोड़। तो बात बताने वाली सिंपल यही है कि दोस्तों इस बार कंपनी के जो नंबर्स है वो थोड़े से परेशान करने वाले आए हैं। Cyient के नंबर्स अगर आप खुद नोटिस करेंगे तो हर क्वार्टर में कंपनी ने बढ़िया किया है, इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू हर जगह कंपनी ने बढ़िया पेश किया है। लेकिन इस बार दोस्तों कंपनी का मुनाफा घटता हुआ नजर आया है, जो अपने आप में थोड़ी सी चिंता वाली बात है, बिकॉज कंपनी का मुनाफा भी लगातार बढ़ रहा था। अब देखिए 79 करोड़ था उससे पहले, उसके बाद 156 करोड़ हुआ, then 163, then 169, then 184, then अब हो क्या गया एक सौ तिरपन करोड़। इस बार दोस्तों कंपनी का मुनाफा भी घटा है। कंपनी के मार्जिन वैसे देखा जाए तो करीबन 18% पर ही हमको देखने को मिले, तो वहाँ पर ऐसा कोई खास दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पर दोस्तों जो कंपनी का मुनाफा है वो देखा जाए तो थोड़ा बहुत जो कम हुआ है उसका रिएक्शन आपको स्टॉक में देखने को साफ मिल सकता है। दूसरी बात जो एक और बड़ा नेगेटिव है वो यही है कि दोस्तों कंपनी ने अपनी गाइडेंस को नैरो करा है, यानी ये भी एक प्रॉब्लम आ सकती है कि कंपनी जो अपनी गाइडेंस है उसको कम करती हुई नजर आई है फॉर देयर लार्जेस्ट यूनिट. ये दोस्तों बात साफ साफ कंपनी का है, तो ये अपने आप में थोड़ी सी दिक्कत है। इस बार नंबर्स में हम कह सकते हैं प्रॉफिट कम क्यों हुआ, बिकॉज इस बार दोस्तों कंपनी के जो एम्प्लॉय कॉस्ट थी वो काफ़ी हायर देखने को मिली। इसी कारण दोस्तों कंपनी ने कंपनी का जो मुनाफा है वो आपको थोड़ा बहुत कम देखने को मिला। लेकिन जो प्रॉब्लम है वो यही है कि जो अपना रेवेन्यू ग्रोथ का आउटलुक है कंपनी ने वो नैरो कर दिया है फॉर their greatest मतलब लार्जेस्ट यूनिट हम ये कह सकते हैं। तो ये थोड़ा सा कंपनी के लिए प्रॉब्लम हम कह सकते हैं बनता हुआ नजर आ सकता है और उसका रिएक्शन भी स्टॉक पर हमको देखने को मिल सकता है, क्योंकि जो नंबर्स है वो ज़रूर दोस्तों एक्सपेक्टेड मतलब जो एक्सपेक्टेशंस थी उससे थोड़े से नीचे निकल कर आए और जो कंपनी की गाइडेंस है वो क्योंकि कम कर दी गई है तो ये अपने आप में एक और बड़ी प्रॉब्लम है, राइट। तो ये आ, हम कह सकते हैं दिक्कत है, बिकॉज एक्सपेक्टेशंस कितनी थी एक सौ पचासी करोड़ के कंपनी के मुनाफे की, लेकिन आया कितना है मात्र एक सौ तिरपन करोड़। तो ये दोस्तों कंपनी के लिए जैसे मैंने कहा थोड़ा सा नेगेटिव साबित हो सकता है और मंडे को हो सकता है कि गिरावट आपको देखने को मिल जाए। ऑलरेडी आज दोस्तों स्टॉक 1.13% नीचे ट्रेड कर रहा था, लेकिन मंडे को आप मान के चलिए इसमें एक गैप डाउन ओपनिंग होने की भी पूरी पूरी चांसेस है। रीजन सिंपल है, बिकॉज कंपनी ने आने वाले क्वार्टर को लेकर भी थोड़ी सी अनिश्चितताएं जताई है, जो आई थिंक बाजार अच्छे से नहीं लेगा। वैसे तो शेयर में दो हज़ार चार सौ अट्ठावन रुपये का इसका बावन हफ्तों का आई और पिछले छः महीने में अगर देखा जाए तो स्टॉक में अच्छी तेज़ी हुई है, लेकिन पिछले एक महीने में गिरावट बनती हुई नजर आई है। Almost thirteen fourteen percent stock already correct हो गया है। इसका मतलब ये कि बाजार को ऑलरेडी पता था कि इनके नंबर्स थोड़े से वीक ही आएंगे और अब जब नंबर्स कंपनी ने पेश कर दिए तो वो वीक ही है, तो इसका एक रिएक्शन स्वाभाविक सी बात है आपको मंडे को स्टॉक में देखने को मिलेगा।
अब फ्रेंड बात करते हैं जियो फाइनेंशियल सर्विसेज पे। तो वैसे तो स्टॉक में आज 240 की क्लोजिंग देखने को मिली है। शुरुआत 240.40 पर होती है, 242.65 तक दोस्तों शेयर जाता है, लेकिन उसके बाद अचानक से फिर हमको गिरावट देखने को मिल जाती है। तो लगातार दोस्तों जियो फाइनेंशियल सर्विसेज में हमने यही देखा है, रिजल्ट्स के बाद मार्केट ने कुछ खास इस स्टॉक में किया नहीं, गिरावट तो देखने को मिली मिली, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। बट अब स्टॉक फिर से दोस्तों वही अपनी एक रेंज में स्टॉक आ चुका है। देखिए मेरे हिसाब से बाजार ये फाइंड करने की कोशिश कर रहा है, यानी ये कोशिश कर रहा है कि कंपनी का बेसिकली बेसिक प्लान क्या है, कि हाँ वो किस डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रही है, राइट। इसलिए मेरे हिसाब से बाजार अभी इस स्टॉक में ज़्यादा मूव नहीं दिखा रहा है। बट हमेशा याद ध्यान रखिए, जब भी कोई एक स्ट्रॉन्ग प्रमोटर की कंपनी होती है तो उस पर लोगों का भरोसा रहता है। तो मैं ये नहीं कहता कि देखिए जियो फाइनेंशियल सर्विसेज कोई ख़राब कंपनी है, बट ये बात ज़रूर है कि इसके लिए एक पॉजिटिव सबसे बड़ा यही है कि दोस्तों ये, ये एक रिलायंस ग्रुप की कंपनी है, राइट। तो इसलिए एक सबसे बड़ा पॉजिटिव इनके पास ये आ जाता है। दूसरी बात क्या है कि हाँ कंपनी अभी जैसे मैंने कहा कि अभी वो कोशिश कर रही है कि वो किस डायरेक्शन में जाना चाहती है, उसके बाद हमारे पास ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। बट यही है कि जिनके पास है वो वेट करिए, मतलब होल्ड करके रखिए, सिंपल सी बात है, आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। बिकॉज इस कंपनी में देखिए जब अच्छा होना चालू होगा तो बहुत अच्छा होगा। ये ज़रूर है कि हाँ कंपनी के रेवेन्यू जो प्रॉफिट है वो आने चाहिए बढ़िया, उसके बाद ही देखिए कंपनी एक सही डायरेक्शन में जा पाएगी। पर वही है कि हाँ कंपनी ने जिस तरीके से बताया है कि आने वाले समय में कंपनी ये करने वाली वो करने वाली है, वो बेसिकली कंपनी का जो बात है वो पेपर पर जब आ जाएगी, यानी जब रिजल्ट्स पर आ जाएगी, तब हम कह सकते हैं यहाँ पर स्टॉक में अच्छा मूव देखने को मिलेगा। तो भी सिंपल सी बात है, वेट एंड वॉच का यहाँ पर पूरा सिलसिला बनता हुआ नजर आ रहा है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this.